नमस्कार। Chhattisgarh में हीटवेव का अलर्ट, कुछ जगहों में आंधी तूफान की संभावना, गरज चमक के साथ हो सकती है बारिश। आपको बता दें कि प्रदेश में इन दिनों भीषण गर्मी पड़ रही है। कई जिलों में अधिकतम तापमान 45 डिग्री के करीब पहुंच गया है। कुछ जिलों में लू चलने की संभावना भी जताई गई है। मौसम विभाग ने मध्य Chhattisgarh में लू के लिए अलर्ट जारी कर दिया है। कल चवालीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस अधिकतम तापमान के साथ जांजगीर चांपा जिला सबसे ज्यादा गर्म रहा। रायगढ़ में तापमान चवालीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मुंगेली में भी तापमान चवालीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस रहा। इसके बाद बलौदाबाजार तिरालीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस तापमान के साथ गर्म रहा। राजनांदगांव जिले में भी गर्म हवाओं के साथ तेज गर्मी पड़ी है। यहाँ का तापमान भी तिरालीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। राजधानी रायपुर में भी मौसम का यही हाल है। यहाँ तिरालीस डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया है। अगले 24 घंटे में कैसा रहेगा मौसम? मौसम विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक प्रदेश का मौसम लगातार शुष्क बना हुआ है। उत्तर पश्चिम से आ रही गर्म हवाओं की वजह से अगले 24 घंटे में मध्य Chhattisgarh के एक दो जगहों पर लू चलने की संभावना है। वहीं कुछ जगहों पर लू जैसी स्थिति बन सकती है। खासकर बिलासपुर संभाग में मुंगेली, जांजगीर और रायगढ़ जिले में लू चल सकती है। वहीं राजनांदगांव जिले में भी लू जैसी स्थिति बनी हुई है। मौसम विशेषज्ञ एच पी चंद्रा के मुताबिक शुष्क हवाओं के आने का सिलसिला जारी है, लेकिन कुछ जगहों पर अंधड़ और हल्की बारिश भी हो सकती है। हीटवेव को लेकर मौसम विभाग की एडवाइजरी। हीटवेव को लेकर मौसम विभाग ने अलग से लोगों के लिए एडवाइजरी जारी की है, जिसमें लोगों को पर्याप्त पानी पीने की अपील की गई है। इसके अलावा घर में बने शीतल पेय, लस्सी, चावल पानी, नींबू पानी, छाछ और नारियल पानी जैसे पेय पदार्थों का सेवन करने को कहा गया है। साथ ही तेज धूप के वक्त घर से बाहर नहीं निकलने को भी कहा जा रहा है। हल्के रंग के ढीले सूती कपड़े पहनने की सलाह विशेषज्ञों की ओर से दी जा रही है। घर से बाहर निकलने पर कपड़े, टोपी या छतरी का उपयोग करने का सुझाव भी दिया जा रहा है और आंखों की सुरक्षा के भी इंतजाम करने की बात कही गई है।